मनुष्य समाजशील प्राणी है, अर्थात हम सब समाज के साथ रहते हैं। महत्वपूर्ण बात है कि व्यक्ति कितना भी कर्तृत्ववान क्यों न हो, वह अकेला कुछ नहीं कर सकता, उसे दूसरों के मदद लेनी पड़ती है। अब हर व्यक्ति अलग-अलग होने के कारण एक दूसरे को संभाल लेना, सामने वाले की बुरी चीज़ों को नज़रअंदाज कर अच्छी चीज़ों का उपयोग कर लेना या अच्छी चीज़ों को प्रोत्साहन देना अत्यंत आवश्यक होता है। जिस कारण सामने वाले को समझना, उससे जुड़ना यह आपके लिए आवश्यक होता है। जिस कारण सामने वाला कैसे जुड़ा जाए यह आपको समझना है, तो यह वीडियो आपके लिए है, इसे अंत तक देखना ना भूलें। नमस्कार, मैं Astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। jyotish salah इस नई श्रृंखला की हमने शुरुआत की है। यह संकल्पना का महत्व, इसकी आवश्यकता और वह सभी के किस प्रकार उपयोग में आने वाली है, इस संदर्भ में मैंने आपको पिछले भाग में विस्तार से बताया है। अर्थात घर के, बाहर के, परिचित, अपरिचित, रोज मिलने वाले, अचानक मिलने वाले, इन सभी लोगों से कैसा व्यवहार करना चाहिए, सभी के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए ताकि सभी से अच्छे संबंध बने रहे, काम भी उचित पद्धति से पूरा हो जाए और उससे भी महत्वपूर्ण बात है कि किसी के साथ विवाद ना हो। यह मैं आपको राशि के अनुसार बताने वाली हूँ। उसमें पिछले भाग में कन्या राशि के संदर्भ में मेष से कन्या राशि तक वार्तालाप किया, अर्थात कन्या राशि के जातकों ने मेष से कन्या राशि के जातकों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, किसके साथ कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, किसके साथ आपके अच्छे संबंध बन सकते हैं और किसके साथ आपको संभल कर रहना होगा, ऐसे सभी विषयों पर हमने विस्तार से वार्तालाप किया। आज हम कन्या राशि के जातकों ने तुला से मीन राशि तक के जातकों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए यह समझने वाले हैं, इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखना ना भूलें। साथ ही जैसा मैंने पहले भी कहा था कि अगले भाग में मैं आपको कौन से राशि की जानकारी प्राप्त करनी है वह आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजें। जिस राशि के लिए कमेंट सबसे अधिक आएंगे उस पर हम सबसे पहले वीडियो बनाएंगे। यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो उसे लाइक शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरों तक पहुंच पाए।
तो तुला राशि की दृष्टि से विचार करें तो यह राशि कन्या राशि के धन स्थान में आती है, अर्थात यहाँ पर द्विद्वादर्शक योग बनता है, जिसे हम दो बारह का योग कहते हैं। तुला राशि का स्वामी शुक्र और आपका राशि स्वामी बुध में प्राकृतिक रूप से मित्रता है, जिस कारण कन्या और तुला राशि के जातक यदि एक दूसरे की कुछ चीज़ों को संभाल ले तो आपकी अच्छी जोड़ी बन सकती है। अधिक खर्च करना, साफ सुथरा रहना, सभी को साथ लेकर चलना, यह तुला राशि का मूल स्वभाव है। तो कन्या राशि को साफ सुथरे रहने वाली, स्वच्छता प्रिय, अधिक बातें करने वाली राशि कहा जाता है। कन्या राशि अर्थ त्रिकोण में आती है तो तुला राशि काम त्रिकोण में आती है। यहाँ एक प्राकृतिक अंतर्विरोध की स्थिति बनती है, जिस कारण कन्या जातकों ने मान लेना चाहिए कि सामने वाले व्यक्ति तुला राशि की है तो वह अधिक खर्च करेगी, वह उसका मूल स्वभाव है, तो आपकी उनसे मित्रता हो सकती है। आप दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा कार्य कर सकते हैं, किसी भी कार्य को पूरा कर सकते हैं। उसके बाद वृश्चिक राशि की दृष्टि से विचार करें तो यह राशि कन्या राशि के तृतीय स्थान में आती है। यह राशि चर तत्व की, जल तत्व की और मोक्ष त्रिकोण की राशि है। आपका राशि स्वामी बुध और वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल में प्राकृतिक शत्रुता है, जिस कारण वृश्चिक राशि के साथ आपकी जोड़ी नहीं बनती है। जैसा हमें पता है कि मंगल का अर्थ साहस, आक्रामकता होता है। विशेष रूप से वृश्चिक यह स्थिर और जल तत्व की राशि होने के कारण यहाँ प्राकृतिक अंतर्विरोध की स्थिति निर्माण होती है। इस कारण से भी वृश्चिक राशि के साथ आपकी जोड़ी नहीं बनती है। लेकिन ऐसी व्यक्ति यदि आपके जीवन में आए या किसी कारण से भी वृश्चिक जातक के साथ आपका संबंध आए तो वह अधिक संवेदनशील होगा। बीच-बीच में शीघ्रता से क्रोध करना यह उसका स्वभाव रहेगा। इन चीज़ों को समझकर यदि आप उन्हें संभालते हैं तो वृश्चिक जातकों के साथ आप अच्छा काम कर सकते हैं। आपके पड़ोसी यदि वृश्चिक राशि के हो तो आपने मान लेना चाहिए कि बीच-बीच में वे शीघ्रता से क्रोधित होंगे और उतनी ही शीघ्रता से वे शांत भी होंगे। उन्हें अति चिकित्सा या अधिक बोलना पसंद नहीं आता है, अधिक बातें करना भी पसंद नहीं आता है। वे हर चीज़ को अपने मन में रख सकते हैं। उनके मन को पहचानना अत्यंत कठिन होता है। इसके विरुद्ध कन्या राशि के जातक किसी भी चीज़ को मन में रख नहीं सकते। आपको अधिक बातें करना अच्छा लगता है। ऐसे अंतर्विरोध की स्थिति आप में निर्माण होती है।
इसके बाद धनु राशि की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी गुरु और आपका राशि स्वामी बुध में प्राकृतिक शत्रुता है। यह दोनों भले ही द्विस्वभाव राशि हो, लेकिन आपकी राशि पृथ्वी तत्व की राशि है तो धनु अग्नि तत्व की राशि है। आपकी राशि अर्थ तत्व की है तो धनु धर्म तत्व की राशि है। इन सभी चीज़ों का विचार करें तो धनु राशि के जातकों से जुड़ना आपके लिए कठिन होता है। लेकिन एक बात निश्चित रूप से है कि धनु जातक बुद्धिमान होते हैं और यह राशि आपके सुख स्थान में आती है, अर्थात उनकी कुछ चीज़ों को संभाल कर यदि आप उनसे जुड़ते हैं तो अपना जीवन सुखकारक बनाने के लिए वह लाभकारी हो सकते हैं। साथ ही धनु राशि के कर्म स्थान में आपकी कन्या राशि आती है, जिस कारण कर्मों को समृद्ध बनाने के लिए उन्हें आपकी कन्या राशि लाभकारी रहती है। संक्षेप में आप दोनों एक दूसरे के लिए लाभकारी हो सकते हैं, लेकिन यह दोनों राशियां एक दूसरे के केंद्र स्थान में आती है, जिस कारण आपकी मित्रता सरलता से नहीं हो सकती। वास्तव में कई प्रकार के संघर्ष निर्माण होते हैं, लेकिन आप यदि धनु जातकों की कुछ चीज़ों को संभालते हैं, वे आपके लिए लाभकारी हो सकते हैं। व्यवहार करते समय हमें कई बार विभिन्न प्रकार के लोगों से जुड़ना पड़ता है, फिर वह आपके सहयोगी हो सकते हैं, आपके वरिष्ठ हो सकते हैं, आपके मित्र हो सकते हैं। उन सभी के साथ जुड़ना आपके लिए अत्यंत आवश्यक होता है, जिस कारण आप यदि समझ ले कि यह धनु जातक है, उन्हें काम में किसी प्रकार की बाधा सहन नहीं होती, या यदि वे कार्य में व्यस्त हो तो बीच में बोलना, बात करना उन्हें पसंद नहीं होता है। इस बात को आप पहले से समझ ले तो आपको उनसे बड़ा लाभ हो सकता है। उनके साथ आप उचित पद्धति से कार्य कर सकते हैं, जिस कारण आपके वरिष्ठ यदि धनु राशि के हो तो उनके कार्य में किसी भी प्रकार की बाधा निर्माण होना जैसे कार्य आप कतई ना करें या अकारण ही बातें ना करें। आप अपने कार्य पर ध्यान दें, दोनों के लिए वह लाभकारी होता है। मकर राशि की दृष्टि से विचार करें तो यह शनिदेव की राशि है। आपके राशि स्वामी बुध और शनिदेव में प्राकृतिक मित्रता है। यह राशि आपके पंचम स्थान में आती है, अर्थात जहाँ से हम क्रिएटिविटी देखते हैं उस स्थान में शनिदेव की मकर राशि आती है, जिस कारण नवनिर्माण करना, क्रिएटिविटी करना, यह चीज़ें उसके अंतर्गत आती है। फिर भी कुछ चीज़ों में यहाँ बड़ा अंतर्विरोध दिखाई देता है। विशेष रूप से मकर चर तत्व की राशि है तो कन्या द्विस्वभाव राशि है।
आपकी राशि अर्थ तत्व की है तो मकर भी अर्थ तत्व की ही राशि है, अर्थात यह दोनों राशियां अर्थ त्रिकोण के स्थान में आती है, जिस कारण आप दोनों की कुछ चीजें प्राकृतिक रूप से जुड़ती है। लेकिन इस राशि में थोड़ी रुक्षता आती है, उसे हम शनिदेव की श्रमिक राशि कहते हैं, जिस कारण मकर राशि के जातकों का दृष्टिकोण अलग होता है। इस बात को आपने समझना चाहिए। वे अपने कार्य में व्यस्त रहते हैं, अर्थात आपके सहकर्मी यदि आपके मकर राशि के हो और आपने उन्हें शांति से संभाले तो वे आपके कई काम कर सकते हैं। कन्या राशि के पंचम स्थान में मकर राशि आती है और मकर राशि के भाग्य स्थान में कन्या राशि आती है, जिस कारण उनका भाग्य समृद्ध करने के लिए आपका उपयोग होता है और आपकी क्रिएटिविटी जागृत करने के लिए मकर राशि का उपयोग होता है। अर्थात दोनों एक दूसरे के लिए सकारात्मक और लाभकारी हो सकते हैं। विवाह जोड़ते समय भी हम कन्या और मकर राशि के जातकों के विवाह को अनुमति देते हैं, अर्थात उसके लिए गुण मिलन करना महत्वपूर्ण होता है। उसके बाद कुंभ राशि की दृष्टि से विचार करें तो यह राशि आपके षडाष्टक में आती है, लेकिन यह प्रीति षडाष्टक होता है। कन्या बुद्धिमान राशि है तो कुंभ भी वायु तत्व की सबसे बुद्धिमान राशि मानी जाती है। कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव और आपके राशि के स्वामी बुधदेव में मित्रता है, जिस कारण वे आपके लिए लाभकारी हो सकते हैं। लेकिन षडाष्टक योग होने के कारण विवाह जोड़ने के बाद कहीं न कहीं प्रीति अर्थात प्रेम कम होकर प्रेम की मृत्यु होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता। यह दोनों राशियां बुद्धिमान होने के कारण सबसे पहले पीछे कौन हटेगा, यह प्रश्न भी निर्माण होता है, जिस कारण प्रेम क्रम होने की संभावना निर्माण होती है। यदि दोनों की मूल कुंडलियों का सखोलता से अध्ययन किया जाए और उसमें अन्य ग्रह स्थिति शुभ हो तो कुंभ और कन्या राशि के जातकों का विवाह किया जा सकता है। तो कुंभ और कन्या राशि के जातकों का विवाह किया जा सकता है। अन्य किसी कारण से यदि आपका संबंध कुंभ जातकों से आए, अर्थात आपके वरिष्ठ कुंभ राशि के हो, तो यह ध्यान में लीजिए कि वे अत्यंत बुद्धिमान होंगे। उसी पद्धति से आपको यह स्थिति संभालनी पड़ेगी। सभी चीज़ों को उस पद्धति से मैनेज करना है।
आप काम में कुछ कम अधिक करते हैं तो वह बात आपके वरिष्ठ को कतई पसंद नहीं आएगी। यदि आपके सहकर्मी कुंभ राशि के हैं और उनके काम में कुछ आप बोलते हैं तो वह उन्हें बाधा लगेगा। स्वाभाविक रूप से उन्हें इस चीज में क्रोध आएगा। इसलिए कुंभ जातकों को काम में बोलना, बातें करना कतई पसंद नहीं आता है। यह बात आप ध्यान में लीजिए, तभी कुंभ जातकों के साथ आपकी मित्रता हो सकती है। इसके बाद मीन राशि की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी गुरुदेव और आपके राशि स्वामी बुधदेव में प्राकृतिक रूप से शत्रुता है, लेकिन यह दोनों राशियां एक दूसरे के सामने आती है, जिस कारण उन्हें प्राकृतिक रूप से मेड फॉर ईच अदर कह सकते हैं। बुध का अर्थ बुद्धिमत्ता तो गुरु का अर्थ ज्ञान होता है। बुध अर्थात प्राथमिक बुद्धिमत्ता और गुरु का अर्थ सखोल ज्ञान होता है। लेकिन जब मीन राशि का विषय आता है तब यह अत्यंत संवेदनशील और जल तत्व की राशि है। स्वयं प्रसन्न रहना, दूसरों को भी प्रसन्न रखना, यह मीन राशि का मूलभूत गुणधर्म है, जो कहीं ना कहीं कन्या राशि से जुड़ता है, जिस कारण मीन और कन्या जातकों का विवाह किया जा सकता है। अर्थात उसके लिए दोनों कुंडलियों का थोड़ा सखोल अध्ययन आवश्यक है। कुंडलियों में अन्य ग्रह स्थिति शुभ हो तो ही ऐसे विवाह को अनुमति दी जाती है, क्योंकि कन्या अर्थ तत्व की राशि है। हर चीज में आर्थिक मुद्दों को देखना यह आपका स्थायी भाव है। इसके विरुद्ध मीन मोक्ष त्रिकोण की राशि है। खा पीकर सदैव प्रसन्न रहना यह उनके स्वभाव का भाग है। इस बात को आप समझ लेते हैं तो कन्या और मीन राशि की मित्रता हो सकती है। आप दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा काम कर सकते हैं और उसमें दोनों की उन्नति होती है। इस प्रकार कन्या राशि के जातकों ने अन्य राशि के जातकों से कैसा व्यवहार करना चाहिए, यह समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। साथ ही जैसा मैंने पहले भी बताया कि अगले भाग में आपको कौन से राशि की जानकारी प्राप्त करनी है, वह आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजें। जिस राशि के लिए कमेंट सबसे अधिक आएंगे उस राशि पर हम सबसे पहले वीडियो बनाएंगे। यह जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरों तक पहुंच पाए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।